हेलो दोस्तों, सुबह की जल्दबाजी में हमें समझ नहीं आता हम नाश्ते में क्या बनाएं, तो एक बार आप इस नाश्ते को बनाकर ट्राई करें। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्थी है, बहुत ही कम ऑयल से बनता है। खाने में तो इतना टेस्टी है कि एक बार आपने इसको बना के खा लिया तो हफ्ते में पाँच बार इसी को बनाकर खाओगे।
हेलो एवरीवन, मैं हूँ राधा और radha ji ki kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी आपको मेरी अच्छी लगे तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें।
इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने लिया है खीरा। वजन की बात करें तो 300 ग्राम के लगभग हमारा खीरा है। खीरा जो लेना है वो बिल्कुल ताज़ा लेना है, जिसमें काफ़ी ज़्यादा जूस हो, वो बिल्कुल भी रखा हुआ नहीं होना चाहिए। खीरे को धो लेना और धोने के बाद पीलर की मदद से यहाँ पील कर लेना, छिलका निकाल लिया हमने खीरे का। अब क्या करना है, इसको ग्रेटर से हमें ग्रेट कर लेना है। तो मीडियम होल्स जिधर होती है ना उस साइड से आप इसे ग्रेट करें, ठीक है। अब हमारा खीरा यहाँ पर ताज़ा है तो इसमें बीज भी जो है बिल्कुल नरम है, तो हमें ऐसा नहीं कि बीज निकालना है। और जूस भी जो है इसमें काफ़ी ज़्यादा आता है, तो रेसिपी जो एकदम टेस्टी बनती है क्योंकि हम खीरे के जूस में ही पूरी रेसिपी को बनाकर तैयार करेंगे। तो काफ़ी अच्छे हमें लच्छे भी मिल गए हैं, देख रहे हो बीज भी बहुत नरम है। तो क्या करना है, एक मिक्सिंग बाउल लेना और उसमें जो हमारा खीरा हमने कद्दूकस किया उसे डाल देना है। खीरे में वैसे तो काफ़ी जूस निकल चुका है, बट हम चाहते खीरा और भी जूस अपना यहाँ निकाल दें। उसके लिए हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे वन टीस्पून के लगभग, और इसको थोड़ा अच्छे से मिक्स कर देना है हमें, जिससे ये होगा खीरा हमारा और भी रस यहाँ लच्छे जो है छोड़ देंगे अपने आप, तो रस अच्छे से निकल जाएगा पूरे खीरे का हमारे का। तो कवर करके पाँच मिनट के लगभग हमने यहाँ रख दिया है। और देख रहे हो कितना ज़्यादा इसमें जूस निकल चुका है। तो इससे क्या होता है, हमारी रेसिपी जो एकदम परफेक्ट बनकर तैयार होती है, क्योंकि मैं अंदाज़ा हो जाता है कि कितनी क्वांटिटी में हमें सामान डालना होता है। तो हाफ टी स्पून हमने रेड चिली फ्लेक्स लिए, साथ में वन टीस्पून भुने हुए जीरे का पाउडर लिया है। और क्या करना है हमें यहाँ पर प्याज, हरी मिर्च और लहसुन ले लेना है। यदि आप नहीं खाते हो तो हटा देना। तो मैंने एक छोटी साइज़ की प्याज ली थी और दो हरी मिर्च, वो सात आठ लहसुन की कली को बारीक कट कट कर लिया है इस तरीके से। और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ पर आप चाहो तो अदरक भी डाल सकते हो, उससे टेस्ट और भी अच्छा आएगा। अब देख रहे हो हमने यहाँ सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर दी और इसमें काफ़ी ज़्यादा आपको जूस नज़र आ रहा होगा। तो अब हम क्या करेंगे, आधा कप इसमें सूजी ऐड कर देंगे। हम इस नाश्ते को यहाँ सूजी में बना रहे हैं, आप चाहो ना तो इस नाश्ते को चावल के आटे से भी बना सकते हो, बट सूजी का नाश्ता जो बनता है ना वो क्रिस्पी बनता है, एकदम टेस्टी बनता है। तो मैं सजेस्ट करूँगी आप इसको फिर सूजी से ही बनाएं तो ज़्यादा अच्छा आपको नाश्ता टेस्टी मिलेगा खाने के लिए तैयार। वो सूजी तो हर किसी के घर में अवेलेबल होती है। तो देख रही हो सूजी ने जो है बिल्कुल खीरे का यहाँ जूस को ऑब्जर्व कर लिया है। वो कुछ जूस इसमें अभी हल्का हल्का हो जाएगा, वो इसलिए क्योंकि इसमें हम यहाँ छाछ भी डाल रहे हैं, दो बड़ी चम्मच। छाछ को डालने से नाश्ते का टेस्ट जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। आप चाहो तो यहाँ टमाटर को भी बारीक कट करके डाल सकते हो। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देना है। और इसमें क्या करेंगे, थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे, इसको भी अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। आप यदि मिर्च मसाले ज़्यादा खाते हो तो इस टाइम पर डाल सकते हो, पर इस नाश्ते को हम सुबह सुबह बना रहे हैं क्योंकि देखो खीरे का नाश्ता है, काफ़ी ज़्यादा हेल्थी है। साथ में क्या होता है, हमारे पास सुबह सुबह टाइम जो है कम होता है और रेसिपी यदि अच्छी बन जाए, टेस्टी नाश्ता मिल जाए सुबह सुबह खाने के लिए, तो दिन की शुरुआत जो है कहीं ना कहीं काफ़ी अच्छी हो जाती है।
तो इसको आप क्या करना, रेस्ट पे रख देना कुछ पाँच दस मिनट के लिए, जब तक आप आप यहाँ कुछ काम भी कर सकते हो आपका। तो बहुत ही कम सामानों से ये नाश्ता बनता है, वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। शायद ही आपने आज से पहले इस नाश्ते को कभी खाया होगा, इतना ज़्यादा ही टेस्टी लगता है। तो देख रहे हो, सूजी ने अच्छे से जूस को ऑब्जर्व कर लिया खीरे के। अब बिल्कुल भी आपको यहाँ इसमें खीरे का जूस नज़र नहीं आएगा तो फटाफट से इसमें तड़का लगाते हैं थोड़े से ऑयल में। ऑयल गरम कर लेना और गरम ऑयल में आपको क्या करना है, सरसों डाल देनी है, मस्टर्ड सीड जिसे बोला जाता है, और इनको थोड़ा सा क्रैकल्स हो जाने देना है। जितने अच्छे क्रैकल्स हो जाते हैं उतने ही अच्छा रेसिपी का यहाँ टेस्ट हो जाता है। साथ में कड़ी पत्ता डाल देंगे, इससे टेस्ट जो है काफ़ी हद तक बढ़ जाता है। तो इनको थोड़ा सा चटक जाने देना है। और जो हमारा बेटर है इसमें हमें इसको डाल देना है तड़के को। अब अच्छे से तड़के को हम यहाँ मिक्स कर देंगे। तो अब तड़के को अच्छे से हम मिक्स कर देते हैं फटाफट से। फ्रेंड्स, यदि रेसिपी अच्छी लग रही हो आपको मेरी तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल ना भूलें। यदि आपने पहले से चैनल सब्सक्राइब कर रखा है तो उसके लिए आपका थैंक यू सो मच. तो चलते हैं गैस की ओर। गैस ऑन करके हमने यहाँ कढ़ाई चढ़ा दी है। वैसे हमें इसमें ऑयल डालने की बिल्कुल ज़रूरत ही नहीं है। आप चाहो तो तड़के में भी और भी कम ऑयल का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। बट हमें क्या है, कढ़ाई जो लेनी होती है वो एकदम नॉन स्टिक लेनी होती है। यदि आपके पास मेरे जैसी कढ़ाई हो, नॉन स्टिक ज़्यादा नहीं हो अच्छी वाली, तो क्या करना, थोड़ा सा ऑयल लेना और कढ़ाई में चारों तरफ अच्छे से फैला देना इस तरीके से, तो हमारी भी कढ़ाई जो नॉन स्टिक का ही काम यहाँ कर जाएगी। तो बिल्कुल भी जो हमारा बेटर यहाँ चिपकेगा नहीं और ना ही जलेगा। तो क्या करना है आपको, ऑयल को हल्का सा गर्म हो जाने देना, मतलब कढ़ाई को, और जो हमने बेटर बनाया ना उसको बीचों बीच आपको डालना है, ठीक है। इस तरीके से बीच सेंटर में हम पूरे ही बेटर को एक साथ डाल देंगे, क्योंकि हमने इतनी क्वांटिटी में बनाया कि हमारे एक ही बार में रेसिपी बनकर तैयार हो जाती है। यदि आप ज़्यादा क्वांटिटी में बनाओ तो फिर दो बार में आपको ये रेसिपी बनाकर तैयार करनी होगी। तो देख रहे हो, इसको फैला देंगे, बहुत ही आसानी से फैल जाता है यहाँ पर। अब इसको क्या करना है, आपको साइड से अच्छे से गोल गोल कर देना है, मतलब पूरा एक जैसा शेप आपको यहाँ दे देना है कुछ इस तरीके से। तो फ्रेंड्स, सुबह सुबह क्या होता है, हमारे पास बहुत सारा काम होता है, घर में लेडीज़ों को बहुत काम होता है। तो क्या कर सकते हो, इस नाश्ते को बनाने के लिए रख सकते हो गैस पर, और आप अपना किसी भी काम को करने, आप अपने किसी भी काम को कर सकते हो। मतलब इसमें टाइम लगता नहीं है, अपने आप नाश्ता बनकर तैयार होता है और इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में बनकर तैयार होता है कि पूरी फैमिली अच्छे से इंजॉय कर सकती है सुबह हल्का फुल्का नाश्ता। तो देख रहे हो ना, अब हम जो इस नाश्ते को यहाँ कढ़ाई में बना रहे हैं तो जैसे कि हमें इसको पलटने में थोड़ी दिक्कत आएगी, तो उसके लिए आप क्या करना है, इसको थोड़ा मोटाई में बनाना और छोटा बनाना, तो जिससे हमें इसको पलटने में दिक्कत नहीं आएगी। देख रहे हो, अच्छे से शेप दे दिया और अच्छी इसके हमने थिकनेस भी रखी है मोटी, जिससे ये नाश्ता जो है टेस्टी लगता है। तो गैस की फ्लेम स्लो कर देनी है और पाँच से छः मिनट इसको स्लो गैस पे सिकने देना है अच्छे से, ठीक है। तो इसको अब हम वापस से ओपन करके देख लेते हैं। एकदम बढ़िया हमारा नीचे की साइड से नाश्ता जो है सिक चुका है, हाथों से चिपक भी नहीं रहा है बिल्कुल भी, देख रहे हो ना।
तो अब इसको आप देख सकते हो, हम गोलाई में घुमा रहे हैं, पूरा एक साथ घूम रहा है, बिल्कुल भी हमारा बैटर ऐसा नहीं कि अलग अलग भग रहा है, पूरे अच्छे से पक चुका है नाश्ता एक साइड से। अब हमें हमारा नाश्ता जो है दोनों ही साइड से पकाना है। तो देख रहे हो कढ़ाई में बस यही दिक्कत आती है, हमें पहले इस नाश्ते को प्लेट में निकालना होता है, वो प्लेट में निकालने के बाद एक और प्लेट इसके ऊपर रखनी होती है, फिर उसको अलटना पलटना पड़ता है। तो दूसरी प्लेट में हमारा नाश्ता आ चुका है। अब इसको हम सीधे के सीधे ही कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर देंगे। हल्की सी दिक्कत आती है, यदि आपके पास पेन हो तो ये हल्की सी दिक्कत आपको आएगी भी नहीं। अब आपको क्या करना है, कढ़ाई में हल्का सा ऑयल वापस से डाल देना है। वो ऑयल को गर्म वगैरह हमें कुछ नहीं करना है, क्योंकि कढ़ाई तो हमारी गर्म है तो ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा इसी में। और जो नाश्ता है उसको वापस से इसमें हम यहाँ डाल देते हैं। और दूसरी साइड से भी इसको सेकेंगे हम नाश्ते को। बहुत ही कम ऑयल में नाश्ता बनता है और बहुत ही ज़्यादा हेल्थी होता है। तो सुबह सुबह आप इस नाश्ते को खाएं। यदि हाँ सुबह के टाइम आप प्याज वगैरह नहीं खाते हो तो स्किप कर देना। खीरे का इस नाश्ते में इतना अच्छा टेस्ट आता है कि फ्रेंड सच्ची में आपने आज से पहले कभी नहीं खाया होगा। बेहद ज़्यादा आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। देख रहे हो हमने इसको दोनों साइड से अच्छे से सेक लिया। तो अब इसको हम फटाफट से निकाल लेते हैं। बढ़िया नाश्ता लगता है, एक बार आप इस नाश्ते को ज़रूर बनाएं, क्योंकि जब फ्रेंड्स मैंने ये नाश्ता मेरे घर पर बनाया था ना तो सभी का पेट भर गया था पर मन नहीं भरा था। मुझे सेम मतलब उसी दिन दूसरी बार ये नाश्ता बनाना पड़ा था, इतना ज़्यादा सभी को पसंद आया था। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो ना। तो आपके पास यहाँ पिज़्ज़ा कटर हो तो इसको ठंडा होने के बाद कट कर लेना। हम इसको यहाँ नाइफ़ की मदद से कट कर लेते हैं और इसको फटाफट से सर्व कर लेते हैं। तो देख रहे हो फ्रेंड्स कितनी ज़्यादा हेल्थी रेसिपी है, खाने में भी बेहद ज़्यादा टेस्टी है। यदि आपने एक बार ये नाश्ता बनाकर खा लिया ना तो मतलब सातों दिन आप यही नाश्ता बनाकर खाओगे, इतना ज़्यादा ये टेस्टी लगता है। फ्रेंड्स यदि आपको मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके स्पेशली मुझे भी ज़रूर बताएं, जिससे मुझे काफ़ी खुशी होती है। यदि आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो साथ में ही चैनल को सब्सक्राइब करें।